हेलो दोस्तों, good morning guys, welcome back to my new blog. और आज के इस नए ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ और आज हम बात करेंगे everest fleet की गाड़ी के बारे में। मेरे पास जो जब से ज़्यादा जो डी एम आए वो आए everest fleet की गाड़ी लेने में बहुत ज़्यादा लोगों को कन्फ्यूजन है। तो आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ क्योंकि आपको अगर कोई everest fleet की आप गाड़ी ले रहे हैं या सोच रहे हैं, विचार कर रहे हैं या प्लान कर रहे हैं, तो आपको जो क्वेश्चन है आपके ज़्यादातर जो क्वेरी रहते हैं वो रहते हैं आपके कि सिक्सटी फोर्टी की जो गाड़ी है वो लेना सही है, उसमें अर्निंग हमारा अच्छा होगा क्या, प्रॉफिट अच्छा होगा, या फिर जो लीज पे रेंट पे जो गाड़ी दी जाती है everest fleet की तरफ से उसको लेना सही होगा। और गाड़ियों में जो भी डिसीजन है वो आपको अपने आप हिसाब से करना है, क्योंकि गाड़ी आपको आ, मतलब आ, कौन सी अच्छी लगने वाली है, एस्प्रेसो है, वैगनार है और सेलेरियो है, तो इन गाड़ियों के अंदर आपको कौन सी अच्छी लगने वाली है वो गाड़ी आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। सिक्सटी फोर्टी लेना है या फिर आपको लीज पे रहना है, तो दोनों को मैं आपको कंपैरिजन करके आपको सारा कुछ बता दूंगा स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी करना। तो दोस्तों आज का ब्लॉग कर लेते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, सबसे पहले आपके जो मन में क्वेश्चन रहते हैं, जो क्वेरी रहते हैं कि आसिफ भाई हमको जो everest fleet की जो गाड़ियाँ मिल रही है, गाड़ी के अंदर सिक्सटी फोर्टी का जो गाड़ी है आ, उसको लेना सही है, उसमें प्रॉफिट अच्छा होगा, बुकिंग ज़्यादा आएगा कि उसके अंदर बुकिंग कम आता है। तो वो बुकिंग और आने का और कम जाने का ये मेन पॉइंट है, यहीं पे आपको समझ लेना है आज के ब्लॉग के अंदर। अगर आप everest fleet की गाड़ी ले रहे हैं तो मैं आपको क्लियर कर दूंगा, बिल्कुल भी आप वहीं समझ जाएंगे, वहीं आपके जो कन्फ्यूजन है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे सारा कुछ। और एक जो गाड़ी आती है सिक्सटी फोर्टी और एक जो गाड़ी आती है लीज की रेंट पे जिसे दिया जाता है, उसका एक फिक्स प्राइस होता है। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं, जो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं everest fleet रेंट लीज, जो गाड़ियाँ आती हैं, जो भी गाड़ी आप ले रहे हैं पेड करके, जो भी डिपॉजिट होता है आपको पे करके उसको डिपॉजिट जो भी रिफंडेबल अमाउंट है। काफ़ी सारे भाइयों को कमेंट रहते हैं कि आसिफ भाई मतलब जो हमने आठ दिन काम किया, एक महीना काम किया, जो हमने पेमेंट किया था वो हमें अभी तक वापस नहीं दे रहा है। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि जो भी आप पेमेंट देंगे तो एक कंपनी की पॉलिसी क्या पॉलिसी होती है कि आपको तीन महीने के बाद पेमेंट दिया जाएगा या छः महीने का होगा। वो जब आप एग्रीमेंट करते हैं ना गाड़ी लीज पे लेने के लिए या फिर सिक्सटी फोर्टी लेने के लिए, उसी टाइम आपको सारा कुछ बताया जाता है। तो आपके जो कन्फ्यूजन रहते हैं ना कि हमें गाड़ी सिक्सटी फोर्टी वाली अच्छी रहेगी, प्रॉफिट अच्छा होगा, या फिर हमें लीज पे ले लेना चाहिए सारे झमेले ख़त्म करके। तो मैं आपको बता दूं, देखो अगर आप गाड़ी अगर ले रहे हैं लीज के ऊपर, तो मैं सबसे पहले लीज की गाड़ी की बात कर रहा हूँ, आप समझ लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप अगर कोई गाड़ी लीज पे ले रहे हैं तो लीज की जो प्राइस होती है ना वो पर डे के हिसाब से फिक्स होती है।
ठीक है, अब कोई भी कंपनी जब पॉलिसी बनाती है तो सारा कुछ सोच के कैलकुलेशन करके एक पॉलिसी बनाती है। पॉलिसी में कैलकुलेशन होगा सारा कुछ, एक दो बंदा उसमें काम नहीं करता है, पूरी टीम उसके ऊपर काम करती है। काम करने के बाद कैलकुलेशन होता है, कैलकुलेशन करने के बाद हमारे तुम्हारे पास गाड़ियाँ आ जाती हैं। तो जो फिक्स प्राइस जो होती है ना, आ, मतलब मुझे काफ़ी सारे भाइयों ने बोला है कि आ, मतलब जो पुरानी गाड़ियाँ हो जाती है उनका प्राइस कम रहता है, और जो बिल्कुल नई गाड़ियाँ होती है ना उसकी लीज जो होती है ना वो ज़्यादा होती है। मैक्सिमम छः सौ साढ़े छः सौ से लेके आठ सौ रुपये तक पर डे की लीज रहती है। ठीक है, अब एक एग्जांपल के तौर पे अगर आठ सौ रुपये आप पर डे के पकड़ लो, पर डे के आठ सौ रुपये आप पे कर रहे हो डेली, तो उसमें एक आपको फिक्स पे करना है और काम कितना होगा वो मैं आपको बता दूं, दोनों को कंपैरिजन करूंगा, वहीं पे आप समझ लेंगे सारा कुछ। जिसके कि जैसे कि आप दस हज़ार रुपये का काम कर रहे हैं, आ, मतलब पाँच हज़ार का काम कर रहे हैं या चार हज़ार का काम कर रहे हैं डेली, आपको आठ सौ रुपये ही पे करने हैं। ठीक है, आठ सौ रुपये ही आपको पे करने हैं। इसके अगेन अगर आप गाड़ी जो बुकिंग की बात करेंगे तो गाड़ी मेरे को काफ़ी सारे भाइयों ने बोला है कि जो गाड़ी लीज के लिए जाती है ना उसके ऊपर बुकिंग जो है ना कम आती है। अब कम आने की वजह क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा, और ये बात हकीकत है, आप इसको जान लीजिए। आपका अगर लीज की गाड़ी ले रहे हैं तो जो सिक्सटी फोर्टी गाड़ी है ना उसके अगेंस्ट अगर कंपैरिजन करेंगे तो आपके पास बुकिंग कम आएगी, और क्यों आएगी वो भी मैं आपको बताऊंगा। अगर आप जो भी काम कर रहे हैं, अगर आपके पास बुकिंग कम आएगी, आपने आठ सौ रुपये पर डे भी पे करना है और आपके पास बुकिंग भी कम आएगी, फिर तो आपकी टेंशन होगी ना, काम नहीं होगा उतने का, दो हज़ार का, तीन हज़ार का, आठ सौ भी निकालना है, सी एन जी भी निकालनी है और सारा कुछ करना है। पिकअप ड्रॉप भी लॉन्ग होते हैं कभी कभी, और उसका जो प्राइस होता है वो तो ओला उबर मतलब ऊबर के अंदर चढ़ता रहता है। और अब वो वो गाड़ी अगर लीज पे ही ले रहे हैं, काफ़ी सारे भाइयों के कमेंट रहते हैं कि आसिफ भाई वो गाड़ी लेके हम ओला में भी चला सकते हैं, पर्सनल में भी चला सकते हो आप, तो ऊबर के सिवाय, ऊबर के प्लेटफॉर्म पे के सिवाय आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे काम नहीं कर सकते। दूसरी मैं बात कर लूँ कि अगर आप सिक्सटी फोर्टी की कोई भी गाड़ी ले रहे हैं, सिक्सटी फोर्टी यानी कि ये कमीशन होता है, सिक्सटी परसेंट आपका होगा, फोर्टी परसेंट कंपनी का कमीशन होगा। तो सिक्सटी सिक्सटी फोर्टी का जो कैलकुलेशन है ना कंपनी का, अगर आप उसके उसके अंदर काम करते हैं तो आप जितना काम करेंगे कंपनी को जो कमीशन मिलने वाला है भाई आठ सौ रुपये से ज़्यादा ही मिलने वाला है ना। अगर लीज की गाड़ी को कंपेरिजन करते हैं तो उसमें तो आठ सौ मिलने वाला है कंपनी को, इसमें तो कमीशन के हिसाब से मिलने वाला है। मैक्सिमम आपने पर डे का दस हज़ार रुपये का काम किया या पाँच हज़ार का किया या चार हज़ार का किया तो कंपनी को चालीस परसेंट के हिसाब से उसको कमीशन मिलने वाला है। अब यहीं पे आपको मेन पॉइंट समझ लेना है कि कंपनी जो लीज पे लीज पे जो गाड़ी दे रही है उसमें फिक्स है, और जो सिक्सटी फोर्टी पे जो गाड़ी दे रही है उसमें कंपनी को कमीशन मिलने वाला है। तो कंपनी को खुद मालूम है फोर्टी परसेंट के हिसाब से अगर हमारा जो गाड़ी पे जो बंदा है, ड्राइवर है, काम कर रहा है, तो हमें उसको सबसे ज़्यादा बुकिंग देनी चाहिए, क्योंकि इस गाड़ी पे हमारे को आठ सौ भी आ सकते हैं, हज़ार भी आएंगे, बारह सौ भी आएंगे, पंद्रह सौ भी आएंगे, दो हज़ार भी आएंगे।
और जो लीज की गाड़ी है ना उसमें फिक्स ही आने वाला है, तो उस पर बुकिंग कम होगा, और जो सिक्सटी फोर्टी है ना उसके अंदर बुकिंग ज़्यादा आएगा। आपको बैठने का भी टाइम नहीं होगा, इतना बुकिंग आता है। क्योंकि मैं भी आप सब जानते हैं ज़्यादा जो काम करता हूँ ना ऊबर के अंदर करता हूँ, और ola में मैं बहुत ही कम काम करता हूँ, आप सब जानते हैं। ऊबर में मैं क्यों काम करता हूँ वो भी वजह, और ola में काम क्यों नहीं करता हूँ वो भी एक वजह। तो मैं आपको अगर रिकमेंड करूँगा, अगर अगर आप everest fleet की कोई भी गाड़ी ले रहे हैं, गाड़ी आपकी मर्जी होगी कौन सी लेनी है वो आपको और अपनी पसंद होगी। अगर आप वो everest fleet की कोई भी गाड़ी लीज पे ले रहे हैं या फिर आप सिक्सटी फोर्टी पे ले रहे हैं, तो मैं आपको कहूँगा आप सिक्सटी फोर्टी पे गाड़ी चलाएँ। बहुत सारे लोगों को कहना होगा कि आसिफ भाई हमारे को कंपनी में मतलब प्रेशर होता है, ये होता है, वो होता है, कंप्लेंट्स होती है, वो करती है कंपनी ड्राइवर के ऊपर ये करती है। देखो एक को पॉलिसी होगी, आप पॉलिसी के अंदर काम करेंगे तो आपको कुछ इशू नहीं होने वाला है। दूसरी एक चीज़ बता दूँ, एक मेन पॉइंट, काफ़ी सारे भाई ऐसे होते हैं उनके पास पैसा नहीं है गाड़ी लेने का, नया परचेज़ करने का बजट नहीं है, तो उनके लिए एक सीखने का ज़रिया है मेन पॉइंट। आप सीख सकते हैं कुछ उस चीज़ से और आपको एक नॉलेज मिलेगी काम करने की। और आप छोटे मोटे मतलब डिपॉजिट देके, आपका जो डिपॉजिट है वो रिफंडेबल है, पर तीन महीने में मिलेगा, छः महीने में मिलेगा, वो आपको एक आ, जब एग्रीमेंट करेंगे तब आपको पता पड़ जाएगा। क्योंकि मेरे को इस चीज़ के लिए मुझे काफ़ी सारे भाइयों ने कमेंट किया था कि आसिफ भाई जब मैं सिक्सटी फोर्टी की गाड़ी चला रहा था तो बुकिंग पे बुकिंग था, मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था, बुकिंग पे बुकिंग आ रहा था, और जब मैंने वही गाड़ी को लीज पे ले लिया तो बुकिंग। तो दोस्तों अगर आप कोई everest fleet की जो भी गाड़ी आप ले रहे हैं तो मैं कहूँगा आप सिक्सटी फोर्टी की गाड़ी लेके चलाएँ, क्योंकि आपको सिक्सटी परसेंट मिलने वाला है, फोर्टी परसेंट कमीशन कंपनी का होगा, उसमें आपको सिक्सटी परसेंट में ट्वेंटी परसेंट समझ लीजिए सी एन जी का और फोर्टी परसेंट आपका। तो यही कैलकुलेशन होता है, फोर्टी परसेंट कंपनी का, फोर्टी परसेंट की आपकी प्रॉफिट होगी और ट्वेंटी परसेंट जो भी होगा सी एन जी की कॉस्ट, समझ रहे हैं ना। यहीं पे यही कैलकुलेशन होता है कंपनी की तरफ से। और जो मैं आपको बता रहा हूँ, तो इसके लिए आप लीज की गाड़ी लेने से बजाय आप सिक्सटी फोर्टी पे कमीशन पे गाड़ी चलाएं। अगर आप तीन हज़ार चार हज़ार का काम करेंगे तो आपको फोर्टी परसेंट निकाल के ही देना है, और काम आपके पास ज़्यादा आएगा लीज की गाड़ी का कंपैरिजन करेंगे तो। उस पर काम ना आने, कम काम बुकिंग आने की बुकिंग तो उस पर भी आता है बट कम आएगा। अगर मतलब आप अगर आप कंपैरिजन करेंगे, अगर देखेंगे तो अगर सिक्सटी फोर्टी की गाड़ी जहाँ खड़ी है और वहीं पे लीज की गाड़ी जहाँ खड़ी है ना, तो सिक्सटी फोर्टी पे पहले बुकिंग आएगा, उसके बाद लीज की गाड़ी पे बुकिंग जाएगा। और जो दूसरी की गाड़ियाँ लगी हुई हैं ना उनके पास उनका नंबर बाद में है। अगर छोटी गाड़ी का बुकिंग आ रहा है तो उनके पास जाएगा, अगर बड़ी गाड़ी का बुकिंग आ रहा है तो जो बाहर से गाड़ियाँ लगाई हैं, जैसे मैंने लगाई है या फिर और किसी ने लगाई हो, उसके पास जाएगी।
तो मैं अगर मेरी तरफ से अगर राय मानते हो, मेरी सोच में मानते हो, तो मैं आपको कहूँगा अगर everest fleet की आप गाड़ी ले रहे हैं तो तीसरी बार बोल रहा हूँ, सिक्सटी फोर्टी बेस्ट ऑप्शन है। और रहा काम करने की, काफ़ी सारे भाइयों को मतलब प्रॉब्लम भी है कि प्रेशर है, ये है वो है। दुनिया में लोग बहुत टाइप के हैं, अच्छे भी हैं ख़राब भी हैं। अगर एक ही चीज़ सबको अच्छी लगने लगेगी तो कोई भी गवर्नमेंट उसको पूरा नहीं कर पाएगी। सिंपल सी चीज़, एक एग्जांपल समझ लो, अगर कोई करेला या कोई सब्जी में किसी को पसंद होती है, किसी को नहीं पसंद होती है, किसी को कुछ खाना होता है, किसी को कुछ खाना होता है। अगर हर एक बंदा एक ही चीज़ खाने लगेगा, सबको एक ही चीज़ पसंद आने लगेगी, तो मार्केट में पूजेगी नहीं। इसके लिए आप देख सकते हैं ये जो everest fleet की जो गाड़ियाँ हैं, दिल्ली है, मुंबई है, पुणे है, बेंगलोर है, हैदराबाद है, सभी जगह चल रही हैं। अगर नहीं चलती तो इतनी सारी ब्रांचेस नहीं होती। मेन पॉइंट यहाँ पे एक सिस्टम आपको बता दूँ, सिंपल सी चीज़, एक तो आपको नॉर्मल पंद्रह से मैंने पंद्रह जो भी है डिपॉजिट मैक्सिमम है, नॉर्मल है। अगर आप अपना परचेस खुद का गाड़ी परचेस करने जा रहे हैं तो आपको कम से कम डेढ़ लाख से दो लाख रुपए डी पी करना है, वो भी नहीं आपको डालना है। अगर आप फ्रेशर हैं, आप सोच रहे हैं कि मैं एक फ्रेशर हूँ और everest fleet की गाड़ी पे फील्ड मतलब फील्ड में रह के काम कर लूँ और मुझे आइडिया भी हो जाएगा, एक्सपीरियंस भी होगा, तो ये एक मौका है आपके पास सीखने का। क्योंकि कल ही मेरे पास एक कमेंट आता कि आसिफ भाई मेरे पास तो इतना बजट भी नहीं है, तो मुझे काम करना है अगर, तो किस प्लेटफॉर्म पे काम करूं और मेरे पास गाड़ी कैसी आएगी। तो मैंने भाई को बोला था, मैंने कहा भाई या तो आप रेंट पे ले लो, अगर आप दिल्ली या इन शहरों में रहते हैं तो आप everest fleet की गाड़ी चला सकते हो, uberelectric गाड़ी चला सकते हो, ब्लू स्मार्ट की मोबिलिटी की कार कार चला सकते हो। तो काफ़ी सारी कंपनियां हैं जो अपनी तरफ से गाड़ियां प्रोवाइड कर रही हैं। सिर्फ आपको नॉर्मल एक डिपॉजिट देना है और वो भी रिफंडेबल अमाउंट है आपका। जब आप काम छोड़ेंगे आपको अच्छा नहीं लगेगा तो आपको कुछ टाइमिंग दी जाएगी, उसके अगेंस्ट आपको पैसा रिटर्न मिलेगा। आप सोचो मैंने आज गाड़ी लिया, आठ दिन के बाद आपको अच्छा नहीं लगा, आपने रख दिया, फिर आप सोचो मेरे को तुरंत पैसा मिल जाए, तो वो पॉसिबल नहीं होता है। वो मैं आपको क्लियर कर दूं। और इसी चीज़ को लेके काफ़ी ज़्यादा लोगों में कन्फ्यूजन भी रहता है। तो मैं आपको बता दूं, अगर मेरी बड़ौदा सिटी में जो पहले था ola की जो गाड़ियाँ रेंट पे मिलती थी, बीस हज़ार रुपये डिपॉजिट था, तो मैक्सिमम तीन हज़ार तीन सॉरी तीन महीने किलो सॉरी तीन महीने तक आपको कंप्लीट काम करना होगा। अगर आप नहीं करते, गाड़ी रख देते हैं, तो जो भी आपका अमाउंट है वो आपको तीन महीने के बाद आपको दिया जाएगा। इस तरीके से पॉलिसी थी और यही पॉलिसी चली आ रही है पहले से भी, उबर में भी यही थी और everest fleet की भी यही थी। तो पहले uberfleet थी, अभी everest fleet हो गई है और अब uberelectric हो गई है और एक blu smart mobility हो गई है। तो ये जो इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ आ रही हैं और मार्केट के अंदर भी छा रही है, तो ये भी चीज़ आपको सोचना है कि आपको अगर ट्रायल लेना है, बहुत सारे नए फ्रेशर बंदे होते हैं, पैसा नहीं लगाना चाहते हैं, अपनी खुद की गाड़ी में सोचना है काम होगा क्या नहीं होगा, वो भी एक मेन इशू है। तो अगर आपको कुछ सीखना है, जानना है, प्लेटफॉर्म पे काम करना है, दो तीन महीने आपने छः महीने निकाले, तो पैसे भी अर्निंग करोगे, एक एक्सपीरियंस भी आपको मिलेगा काम करने का, और कितना काम कर सकते हैं, पर डे के कितने पैसे बचा सकते हैं, वो सारा कुछ आपको इन गाड़ियों से लेके हो जाएगा। क्योंकि बहुत सारे लोग जो गाड़ी में अपना परचेज़ करने से पहले इसी के अंदर ट्रायल कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? मुझे खुद को किसी ने कितनी बार कितने लोगों ने डी एम किया है। मैं चलाने के लिए, यूज करने के लिए, सीखने के लिए एवरेस्ट फ्लीट का गाड़ी चला रहा हूँ। अच्छी खासी अर्निंग है, हो जाता है, लेकिन मैं ट्रायल कर रहा हूँ, देख रहा हूँ काम कैसा चलता है, कौन से महीने में कौन से दिन किस टाइप से किस टाइमिंग पे निकलना चाहिए, काम करना चाहिए, उस हिसाब से सारा कुछ सीखने के बाद आसिफ भाई मैं अपने लिए गाड़ी परचेज़ करने की प्लानिंग कर रहा हूँ। बट मैं पूरा सारा कुछ क्लियर है ना, हो जाए उसके बाद ही परचेज़ करूँगा। तो ये चीज़ें मैं काफ़ी वीडियो के अंदर मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आज अगर आप कोई गाड़ी आपका फ्रेशर है, बिल्कुल नया है, कन्फ्यूजन है आपके अंदर, बहुत सारी चीज़ों में आप समझ नहीं पा रहे हैं, तो आपके लिए एक ये मौका है, आप समझ लो गाड़ी भी चलाने को मिलेगा आपको। लीज का रेंट है या फिर आप सिक्सटी फोर्टी पे चला लो, सिक्सटी फोर्टी का बेस्ट ऑप्शन है, या फिर ऊबर की इलेक्ट्रिक में दिल्ली से मेरे एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने बोला आसिफ भाई जो ऊबर की इलेक्ट्रिक गाड़ी है ना उसका चौदह सौ रुपये पर डे का रेंट है, काम हो जाता है तीन हज़ार का, साढ़े तीन हज़ार, चार हज़ार का, चौदह सौ दे के बाकी का अंदर का अपना प्रॉफिट हो जाता है। किसी दिन पंद्रह सौ मिल जाता है, किसी दिन दो हज़ार मिल जाता है, किसी दिन पच्चीस सौ बच जाता है। काम आता है, बुकिंग आती है, अच्छी खासी आती है uberelectric में, तो वो भी आप देख सकते हैं। अब ये चीज़ें, ये चैनल आपको किसी भी गलत दिशा में नहीं ले जाएगा, गलत रास्ते पे नहीं दिखाएगा, जो भी होगा सही रास्ता होगा। तो दोस्तों आज का ब्लॉग इतना ही था, और ब्लॉग में कुछ भी कन्फ्यूजन हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे डी एम कर लेना और वीडियो में लाइक ज़रूर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।